नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। वैसे तो film मनोरंजन का सबसे बढ़िया साधन है, लेकिन हाल के दिनों में देखा जा रहा है कि युवाओं की पहली पसंद वेब सीरीज बनती जा रही है। कारण है कि वेब सीरीज कहीं ना कहीं सच पर आधारित होती है और बीते दिनों में कई ऐसी वेब सीरीज आई हैं जो तमाम ओटीटी प्लेटफॉर्म पर तहलका तक मचा चुकी हैं। अब एक और मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ चुकी है जो वास्तविकता से ही जुड़ी बताई गई है। मूवी का नाम है इंस्पेक्टर अविनाश। ये मूवी लखनऊ के तेज तर्रार सुपर कॉप अविनाश चंद्र मिश्रा के जीवन पर आधारित है। बता दें कि सुपर कॉप अविनाश चंद्र मिश्रा की गिनती यूपी के तेज तर्रार इंस्पेक्टर्स में से होती है। इंस्पेक्टर अविनाश ने अपने 36 साल के करियर में 10 साल एटीएस में अहम भूमिका निभाई थी और उत्तर प्रदेश में कानून स्थापित करने में एक अहम योगदान देते हुए माफिया श्री प्रकाश शुक्ला के encounter में अहम भूमिका भी निभाई थी। इसके साथ ही उन्होंने सैकड़ों encounter अपने करियर में किए थे। बता दें कि इस मूवी की अधिकांश शूटिंग यूपी में हुई है। इस film के रियल हीरो अविनाश चंद्र मिश्रा से प्राइम टीवी की टीम ने खास बातचीत की है। तो चलिए आपको सुनाते हैं इस दौरान उन्होंने अनसुनी जानकारियों का अनुभव किस तरीके से प्राइम टीवी के सामने साझा किया है।
ओटीटी प्लेटफॉर्म पे एक नई वेब सीरीज आई है इंस्पेक्टर अविनाश, जो हाल फिलहाल में दर्शकों को खूब भा रही है। और बात करें तो इस film में uttar pradesh police के इंस्पेक्टर अविनाश चंद्र मिश्रा के ऊपर आधारित है। अविनाश चंद्र मिश्रा हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपके ऊपर एक वेब सीरीज बनाई गई है जो दर्शकों को खूब भा रही है, क्या कहेंगे आप?
लोगों को अच्छा लग रहा है। इस पे लोगों ने हमारे राइटर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और जियो स्टूडियो और हमारे रणदीप हुड्डा जी ने बहुत मेहनत की है। और रणदीप जी ने तो अपनी कई कई घंटे, छः छः घंटे एक एक दिन में मेरे साथ बैठ के उन्होंने मुझे कॉपी करने की कोशिश की है और वो शायद स्क्रीन पे दिख भी रहा है। और नीरज जी ने भी बड़ी मेहनत की है, तो अच्छी बनी है, लोगों को पसंद आनी चाहिए। और डिपार्टमेंट के लिए मैसेज भी है, कैसे पुलिसिंग होती है, क्या है।
इस film को जब बनाया जा रहा था तो आपके साथ राइटर, साथ ही साथ film के तमाम जो एक्टर थे, उर्वशी रौतेला भी इसमें है, साथ ही साथ रणदीप हुड्डा इसमें मुख्य किरदार के रूप में है। तो आपका जो एक तरह से कार्यशैली था, जो आपका काम करने का तरीका था, उसको कैसे आप रणदीप हुड्डा, हुड्डा के समक्ष रखें और कैसे आपके ठीक कार्यशैली में वो ढलें, इसको लेकर आप क्या कहेंगे? कितना समय लगा इस पिक्चर को बनाने में?
देखिए, ये क्या है कि मेरा बेटा अनुज मिश्रा, उसका एक प्रोडक्शन हाउस है फाइनेटिक मीडिया, और नीरज पाठक मेरे छोटे भाई की तरह हैं। और जब इन लोगों ने ये अपना एक मन बनाया कि क्यों ना एक पिक्चर या वेब सीरीज़ बनाई जाए, तो इन्होंने मुझसे पूछा, मैंने कहा भाई आप लोग जो करना कर लो। तो नीरज जी बॉम्बे में मेरे साथ सुबह चार चार बजे तक बैठते थे और खूब मन से सुनते थे, रिकॉर्डिंग करते थे, सब करते थे। तो मुझे अच्छा भी लगता था उनकी लगन देख के। जब नीरज जी की स्क्रिप्ट पूरी तैयार हो गई, फिर ये डिसाइड हुआ कि इसमें रणदीप हुड्डा को लेना है। तो मैं फिर बॉम्बे गया। फिर पहले दिन तो रणदीप हुड्डा से मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा सर हम लोग सिर्फ बातें करेंगे। तो हमने कहा और बातें ही करेंगे हम लोग, है क्या हमारे पास? तो हम लोग बातें करते रहे। मुझे नहीं मालूम था कि रणदीप उसको रिकॉर्ड भी कर रहे थे। नेक्स्ट डे ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे थे।
ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे
नेक्स्ट डे आके उन्होंने मेरी कॉफ़ी कॉपी करके मुझे दिखाया। तो मैंने बोला यार एक बार सुनने के बाद, बोले नहीं सर मैंने रिकॉर्डिंग भी की थी। और ये फिर सिलसिला हम लोगों का करीब हफ्ते दस दिन तक रणदीप के साथ चला। रोज़ हम लोग आठ साढ़े आठ बजे बैठते थे रात में, सुबह चार साढ़े चार बजे तक रहता था।
जी, आमतौर पे देखा जाता है कि जो भी बायोपिक बनती है या किसी असल ज़िंदगी पे आधारित पिक्चर होती है तो उसमें जिस पे आधारित होती है उसके चलने के तरीके से लेके बोलने के हर एक कार्यशैली को बखूबी एक्टर भाप लेते हैं। आपने भी ये पिक्चर देखी, कितना इसमें रणदीप हुड्डा सफल हो पाए हैं?
देखिए क्या होता है कि बायोपिक ऐसे लोगों पे बनती है जो या तो अब इस दुनिया में है नहीं, या जो हैं उनके बारे में जो बनी तो उसके बारे में उनके सर्किल वाले लोग ही बता सकते हैं। अब रणदीप ने जो काम किया है तो मेरे फ्रेंड सर्किल, मेरे डिपार्टमेंट के लोग, मेरे फैमिली मेम्बर्स, उनका ये कहना है कि भाई गजब कर दिया रणदीप ने।
अगर बात की जाए तो आप लगभग 36 साल का आपका करियर रहा पुलिस विभाग में, आपने तमाम ऐसे मोर्चों पर लोहा लिया है, तमाम ऐसे अपराधियों को कहीं ना कहीं शिकस्त देते हुए उन्हें encounter किया है, जेल के सलाखों के पीछे भेजा है। तो ऐसे कुछ हमारे दर्शकों को कुछ ऐसी कहानी बताएं जो जिंदगी में आपकी सबसे बड़ी चुनौती रही है।
मेरी देखिए encounter तो बहुत हुए, बहुत से गुड वर्क भी हुए, लेकिन कलकत्ता encounter मेरे लाइफ का एक चैलेंजिंग और रोमांचक भरा encounter था, जिसमें चार मारे भी गए थे, दो इंजर्ड भी हैं, बड़ा गैंग था, किडनैपर गैंग था। और उसके बाद तो फिर कुछ ना कुछ तो हर encounter में रोमांच तो रहता ही था, जवान भी जोखिम में रहती थी तो वो चलता था। लेकिन कलकत्ता encounter जो मेरे लिए है।
अगर बात की जाए तो पुलिस विभाग अब काफ़ी आधुनिकीकरण के तहत डिजिटलाइज हो गया है और कॉल संबंधित तमाम जानकारियों को मिनटों में कहीं ना कहीं निकाल कर सामने रख दिया जाता है। और आपके समय जब आप लोग कहीं ना कहीं एसटीएफ बनी उसमें भी आप रहे, उससे पहले भी तमाम जगहों पर कार्य किए, तो इसमें आज के अगर पुलिस को तुलना की जाए पुरानी पुलिस से तो कितना बदल गई है?
देखिए पहले क्या था कि मुखबिर बेस पे काम होता था। जब एसटीएफ बनी तो एसटीएफ टीम की प्रयासों से, शासन प्रशासन के प्रयासों से हम लोगों को इलेक्ट्रॉनिक्स और मोबाइल का डिटेल मिलना शुरू हुआ। तो हम लोगों को पहले क्या मिलता था कि कॉल डिटेल का एक रिकॉर्ड मिलता था, एक एक नंबर का इतना इतना मोटा गत्था, जिसको बैठ के टीम के सारे मेंबर चेक करते थे, भाई कितनी इनकमिंग, कितनी आउटगोइंग, कितने मैसेजेज, कितने कमर्शियल मैसेज। तो आप सोच सकते हैं कितना बड़ा काम था। और आज की डेट में वही चीज़ एक क्लिक करते हैं, सारा डिटेल आ जाता है सामने। तो ये अंतर आया है। तो पुलिसिंग भी उस समय उस हिसाब से करनी पड़ती थी और उस समय एक माफिया तंत्र पूरा रहता था, माफिया राज कहलाता था, तो उसको भी फिर तोड़ा गया और आज भी तोड़ा जा रहा है। तो सब
सन 2000 में तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायण की तरफ से आपको गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया गया, वीरता पुरस्कार मिला। ये किस मामले को लेकर मिला? आखिर कौन सा ऐसा केस था, कौन सा ऐसा ऑपरेशन था जिसमें आपको ये अवार्ड दिया गया?
देखिए, आप लोगों को शायद काफ़ी पुरानी बात है, ए, हमारे माननीय मुख्यमंत्री उस समय कल्याण सिंह जी थे और इस श्री प्रकाश का जो है एक टेरर था और वो कहीं से ये हो गया कि उसने माननीय मुख्यमंत्री जी की सुपारी ले ली है। तो इस बात को लेके फिर एसटीएफ का गठन हुआ और श्री प्रकाश चूँकि मिल नहीं रहा था, काफ़ी प्रयास किए जा रहे थे, तो एक चैलेंज सा एसटीएफ के लिए हो गया था और तमाम एसटीएफ के बारे में कहानी किस्से बनने लगे। तो कोई बोला सफ़ेद हाथी है, कोई ये है, गवर्नमेंट का पैसा ख़राब हो रहा है, कुछ नहीं होगा। तो एक चैलेंजिंग जॉब था। और यूपी, बिहार, नेपाल, दिल्ली, बॉम्बे, ऐसी कोई जगह नहीं थी जहां हम लोग इसको नहीं ढूंढ रहे थे। और आखिरकार ये फिर गाज़ियाबाद में मुठभेड़ में मारा गया और उसी पे माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी अवार्ड दिया सबको, लोगों को प्रमोशन दिए, कैश रिवार्ड दिया लाख लाख रुपए, और माननीय राष्ट्रपति महोदय द्वारा वीरता पदक प्रदान किया गया था।
अपने बात की श्री प्रकाश शुक्ला की, तो श्री प्रकाश शुक्ला की कहा जाता है कि वो उस वक्त काफ़ी आधुनिकता के तौर तरीके से वो अपराध को अंजाम देता था। तो बात करें तो उसके पास मोबाइल फ़ोन तमाम ऐसी चीज़ें थी और पुलिस महकमा जो था इतना हाईटेक नहीं था। तो क्या-क्या मुश्किलें आई थी उस वक्त इस ऑपरेशन में?
देखिए, श्री प्रकाश की जो गतिविधियाँ थी, जब तक एसटीएफ भी काफ़ी मजबूत हो चुकी थी इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस में और मुखबिर तंत्र में, अपना अपना नेटवर्क सभी लोग इसमें लगे हुए थे, जो अनुभवी लोग थे।
तो सभी का अपना अपना नेटवर्क था और पुलिस डिपार्टमेंट के भी और जो डी I ji I जीज वगैरह थे वो भी अपने अपने नेटवर्क से लगे थे। और देखिए अपराधी गलती तो करते ही है, कितने ही बढ़िया उस पर सुविधाएं हों कुछ हों, कहीं ना कहीं तो उस गलती का इंतज़ार हम लोग कर रहे थे और उसने वो गलती की और उसमें वो फिर मारा गया।
आमतौर पे कई ऐसे खूंखार अपराधियों के से आपका सामना हुआ होगा, कितनी बार अगर देखा जाए तो परिवार की भी चिंता होती होगी और कहीं ना कहीं अपनी जान की भी, तो क्या ऐसा कोई घटना बताइए जिसमें कहीं ना कहीं आप बाल बाल बचे हों?
बाल बाल तो मैं कई बार बचा हूँ, कलकत्ता में बचा हूँ और यहीं लखनऊ में भी, और कई बार हुआ ये घटना, कई बार हुई है, लेकिन महादेव महाकाल का आशीर्वाद रहा है हमेशा।
अगर बात की जाए तो अभी आपके जीवन पर आधारित अब वेब सीरीज आई है, क्या आगे या अभी आप कोई किताब अपने जीवन के आधार पर लिख रहे हैं?
और भी हाँ, मैं प्रयास कर रहा हूँ, मैं प्रयास कर रहा हूँ कि मुझे लगता है कि वेब सीरीज़ में वो सब चीज़ें नहीं आ पाएंगी तो मैं लिख रहा हूँ।
जी, आप अगर बात की जाए तो इस film को देखने के बाद कहीं ना कहीं युवा जो है वो यूपी पुलिस में अगर आना चाहे या जो नए लड़के अभी यूपी पुलिस में आने की तैयारी कर रहे हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
देखिए, पुलिस में आने के बाद ऐसे माया मोह दिखने लगता है कि फिर वो जिस काम के लिए आता है वो भूल जाता है। वो मेरा मानना ये है कि पुलिस विभाग एक ऐसा महकमा है कि अगर आप ईमानदारी से काम करें तो मुझे नहीं लगता आपको किसी मंदिर या मस्जिद में जाने की ज़रूरत है। इतने पुण्य के काम हैं इस विभाग में, बशर्ते आपकी नीयत साफ़ हो, आपको काम करना है, ये आपके दिमाग में रहा, एक जुनून हो कि मुझे गलत काम के सामने लड़ना है, तो बिल्कुल स्वागत है ऐसे लोगों का। और ऐसी सोच वाले हैं भी, और जो आए वो लोग भी यही विचार करके आए कि हमको ये करना है।
जी, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो हमारे साथ uttar pradesh police के इंस्पेक्टर अविनाश थे, जो लंबे लगभग 36 साल तक पुलिस विभाग में अपना इनका कैरियर रहा। साथ ही साथ 10 साल इन्होंने एटीएस में अपना सेवा दिया और साथ ही इन्होंने कई ऐसे कुख्यात अपराधियों को कहीं ना कहीं सलाखों के पीछे भेजा और कई ऐसे बड़े अपराधियों का encounter किया और आज इसी का नतीजा है कि उत्तर प्रदेश में कानून स्थापित है। कैमरामैन विजय के साथ मैं विभांशु, prime TV lucknow.
तो 36 साल तक अपनी सेवाएं देने के बाद इंस्पेक्टर अविनाश ये लखनऊ के तेज तर्रार सुपर कॉप अविनाश चंद्र मिश्रा हैं। जी हां, अब इन्हीं के जीवन पर आधारित एक वेब सीरीज भी तैयार हो चुकी है और जो जल्द ही अब दर्शकों के बीच भी लगातार पहुंच चुकी है और कहीं ना कहीं जो दर्शक है वो लगातार इस सीरीज को यानी कि यूं कहे कि इसको काफी पसंद कर रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि तेज तर्रार सुपर कॉप अविनाश चंद्र मिश्रा ने इस अपनी जो भी सीरीज है इसमें अपने जीवन के अनुभव को बखूबी साझा किया है। टफ एनकाउंटर्स को बताया, पुलिस के सामने चुनौतियां क्या होती हैं ये बताया और साथ ही ये भी बताया कि युवाओं को ज्यादा से ज्यादा इस विभाग में जा करके अपनी सेवाएं देनी चाहिए। इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।